आखिरकार एक माँ का इंतजार खत्म हुआ। भगवान ने माँ को तेरह सालों बाद अपने जीने की वजह यानी अपने बेटे से मिलवा ही दिया। जी हाँ, ये कहानी है एक ऐसी माँ की जिसने अपने बेटे का तेरह सालों तक इंतजार किया। क्या है पूरी खबर आपको इस वीडियो में बताएंगे, लेकिन उससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। नमस्कार, मैं हूं Prerna Sagar और आप देख रहे हैं The Vocal News. दरअसल मामला वर्ष 2000 का है, जब कौशाम्बी जनपद में 9 साल का एक मासूम अपने पिता की डांट से नाराज होकर घर छोड़कर भाग गया था, जिसके बाद उसके माता-पिता ने उसे हर जगह तलाशा, लेकिन उस 9 साल के मासूम बच्चे का कुछ भी पता नहीं चल सका। माँ घर की दहलीज पर बैठकर अपने बेटे के वापस आने का इंतजार करती और जब वो वापस न लौटता तो बेटे की याद में माँ फफक फफक कर रोने लगती। दिन महीने साल बीतते गए, लेकिन वो मासूम अतुल अपने घर वापस नहीं लौटा, लेकिन अपनी माँ के सपने में आता और फिर लौट जाता। आपको बता दें कि कौशाम्बी का रहने वाला अतुल अब 23 साल का हो गया है और muzaffarnagar जिला कारागार में पिछले 3 महीने से चोरी के मामले में बंद है, जो गुमसुम सा रहता है। जेल अधीक्षक सीताराम शर्मा राउंड पर थे तो उनकी नज़र अतुल पर पड़ी, तो उन्होंने उसकी कम उम्र में अपराध की दुनिया में आने का कारण पूछा और परिवार के बारे में जानकारी ली, तो उसने बताया कि उसे केवल अपने गांव का नाम और अपने पिता का नाम याद है। तो जेल अधीक्षक ने उसके घर को तलाशने के लिए डिप्टी जेलर हेमराज सिंह को लगाया। 15 दिन की कड़ी मेहनत के बाद आखिर में अतुल के माता-पिता का पता चल ही गया। जैसे ही मां को उसके बेटे के जिंदा और सुरक्षित होने की जानकारी मिली तो घर में खुशियां दौड़ आई और सब लोग खुशी से झूम उठे। और आज मासूम अतुल की मां सावित्री जिला कारागार में पहुंच गई और अपने बेटे से मिलने के लिए जेल अधीक्षक सीताराम शर्मा से गुहार लगाने लगी। जेल में बंद अतुल को जैसे ही अपने ऑफिस में बुलाया तो बेटे अतुल को देख मां कुछ ज्यादा ही खुश हो गई और फूट फूट कर रोने लग गई। और इन माँ बेटे के मिलन को देख जेल अधीक्षक समेत जेल के अन्य पदाधिकारियों की आंखें भी नम हो गई। बेटे से मिलने के बाद सावित्री जेल अधिकारियों का शुक्रिया करती नजर आई। 13 साल बाद बेटे से मिल सावित्री की खुशियों का ठिकाना नहीं रहा। जहां सावित्री ने जेल अधिकारियों को भगवान का दर्जा दिया, तो वहीं भगवान से जेल अधिकारियों के लिए दुआ मांगती नजर आई। सावित्री ने बताया कि जब इसके पापा ने इसे डांट दिया था और एक थप्पड़ भी लगा दिया था, तब मैं वहां नहीं थी। वो तो बस मैं ही जानती हूँ। अपनी माँ से पूछो बच्चों के बिना कैसे रहती है एक माँ। मुझे मेरे बच्चे से एक पुलिस वाले ने मिलाया है। आज मैं अपने बच्चे से मिली हूँ, ये तो ऊपर वाला ही जानता है और ये उनकी मेहरबानी है कि मुझे मेरे बच्चे से मिलवाया है। ऐसा बोलकर वो जेल अधिकारियों को भर भर कर दुआएं देने लगी।
जेल में बंद अतुल को उसके परिवार से मिलवाने के लिए अधीक्षक ने टीम बनाई और अतुल के परिवार को खोजने की जिम्मेदारी डिप्टी जेलर हेमराज सिंह को दी। अतुल को खोजने में कितना समय लगा और क्या-क्या परेशानी आई, इस पर जेल अधीक्षक सीताराम शर्मा ने बताया कि देखिए, हम लोग यहाँ हर शनिवार को परेड करते हैं। शनिवार सोमवार को मतलब सारे बंदियों से मिलते हैं। ये एक लड़का था 22-23 साल का, तो जब इसे इसके घर के बारे में पूछा गया तो उसने बताया कि मैं जब 8 साल का था तब पिता की डांट की वजह से मैं घर छोड़कर भाग गया था और उसके बाद वो कुछ गलत लोगों की संगत में आ गया, जिसके बाद उसने गलत काम करने शुरू कर दिए, जैसे चोरी वगैरह वो करने लगा और चोरी के अपराध में ही वो जेल में था। उसका फिर काउंसलिंग कराया गया और उससे पूछा गया कि क्या तुम घर जाना चाहोगे, तो उसने कहा कि मैं घर जाना तो चाहूँगा, लेकिन उसे घर वालों के बारे में कुछ भी नहीं पता था, क्योंकि वो घर से भाग कर जो आया था उसे अपने घर की डिटेल्स भी नहीं पता थी। उसे अपने पिता और गांव का नाम ही याद था। हमारी टीम ने खास तौर से डिप्टी जेलर हेमराज सिंह को पूरा जिम्मा दिया था कि कौशाम्बी में हर थाने में पता करो, इस गांव का नाम, इसके पिता का नाम, सब कुछ पता करो। काफ़ी दिन बाद पता लग गया। इसके पिता से जब बात हुई तो उन्होंने बताया कि हमारा बच्चा 13-14 साल पहले घर से चला गया था और हम लोग उसको ढूंढ कर थक चुके थे। इसके साथ जेल अधीक्षक सीताराम शर्मा ने कई बातें बताई। तो ये थी एक माँ और उसके बेटे की 13 साल बाद मिलन की कहानी। ऐसी ही और वीडियोस के लिए हमारे चैनल The Vocal News को सब्सक्राइब जरूर करें। नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट भी करें। आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। इसी के साथ डेली खबरों के लिए हमारी website The Vocal News dot com को भी विजिट कर सकते हैं।